हेलो दोस्तों, क्या आप इस तरह का फ्रॉक आपके बेबी के लिए रेडी करना चाहते हैं? ये फ्रॉक एकदम कंफर्ट है और पहनाने के बाद एकदम स्टाइलिश लगता है। तो चलिए इसे बनाने की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो ऊपर का पार्ट है उसे रेडी करेंगे। तो इसीलिए मैंने फैब्रिक के दो पीस ले लिए हैं और यहाँ पे इसकी जो लेंथ है वो ट्वेल्व इंच है और विड्थ यहाँ पे इसकी सिक्सटीन इंच है। अब इसे हमें क्या करना है, इस तरह से फोर फोल्ड कर देना है। तो देख लीजिए यहाँ पे इसकी लेंथ ट्वेल्व इंच है। इसके बाद में हम मार्किंग करने के लिए स्टार्ट करेंगे। तो शोल्डर हम यहाँ पे फाइव इंच लेंगे। आर्म होल भी हमें यहाँ पे फाइव इंच लेना है। ये जो फ्रॉक हम रेडी कर रहे हैं वो हम पाँच से छः साल की बच्ची के लिए रेडी कर रहे हैं। इसके बाद में हम जो चेस्ट है वो एट इंच लेंगे और वेस्ट यहाँ पे हम सेवन इंच लेंगे। आप आपकी बेबी के हेल्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पे मेजरमेंट डाल सकते हो। अब इन दोनों निशानों को हमें यहाँ पे कुछ इस तरह से मिला लेना है। अगर आप पाँच से छः साल की बच्ची के लिए रेडी करोगे तो ये एकदम परफेक्ट माप है। आप इसी माप से आपकी बेबी के लिए रेडी कर सकते हो। यहाँ पे हमने आर्म होल को गोलाई दे दी है। अब हम नेक के लिए मार्किंग करेंगे तो नेक की जो विड्थ है वो हम टू इंच लेंगे और जो फ्रंट की डेप्थ है नेक की वो हम थ्री इंच लेंगे और बैक के लिए हम टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे। और इस तरह से एक हमें बॉक्स बना लेना है क्योंकि इसका जो शेप है वो हम राउंड शेप देंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए बैक साइड में भी हमें हल्की हल्की गोलाई करनी है और फ्रंट में भी हमें गोलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमने ये गोलाई कर ली है। अब हम क्या करेंगे कि कटिंग करेंगे तो बैक पार्ट से हम कट करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने ये इसे कट कर लिया है। अब इसके बाद जो हमारे फ्रंट वाला नेक है उसकी जो डेप्थ है वो हमें थोड़ी सी और कट करनी है। तो सबसे पहले इसे बराबर से सेट कर ले और जो हमने फ्रंट के लिए मार्किंग की है वही मार्किंग पे हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने इस तरह से इसे कट कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट हो गया और बैक वाले पार्ट में हमें क्या करना है कि जो हुक होता है हमारा, हुक लगाने के लिए हम फोर इंच पे मार्क करेंगे। तो यहाँ पे हमने हुक लगाने के लिए फोर इंच पे ये एक कट लगा लिया है ताकि हम बेबी को जो पहनाए तो वो हमारा इजीली पहने पहनाए जा सके। तो इसके बाद हम सेम साइज़ की लाइनिंग भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ये लाइनिंग को कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि स्टिचिंग के लिए स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस तरह से सीधी साइड हमें अंदर की तरफ करनी है और इसके ऊपर हम लाइनिंग रख देंगे और यहाँ पे हमें इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। मतलब यहाँ पे जो दोनों भी नेक है हमारे फ्रंट और बैक के, उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने ये नेक के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद हमें क्या करना है कि छोटे-छोटे कट लगाने हैं। तो इस तरह से आप पूरी गोलाई में कट लगा लें।
कट लगाने से क्या होता है कि जब हम इसे टर्न करते हैं ना तो वो हमारा फिनिशिंग के साथ में टर्न हो जाता है। तो इस तरह से हमने ये कट लगा लीजिए, लगा लिए हैं और देख लीजिए कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारा नेक जो है वो फोल्ड हुआ है। और अब हम इसे चारों तरफ सिलाई लगा के लाइनिंग और इसे अटैच कर लेंगे। तो हमने ये चारों तरफ सिलाई लगा ली है और लाइनिंग के साथ में हमारे मेन वाले फैब्रिक को अटैच कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और इनका जो शोल्डर है उसे हमें जॉइन कर लेना है। शोल्डर जॉइन करने के बाद हम क्या करेंगे कि जो हमारे स्लीव्स है, मतलब यहाँ पे हम थोड़ी सी स्लीव्स देंगे, मतलब आप फ्रिल भी बोल सकते हो कि फ्रिल टाइप स्लीव्स देंगे। तो जो विड्थ ली है हमने उसकी 20 ली है और इसकी जो लेंथ है वो 4.5 इंच है। अब हमें इसे 4 फोल्ड कर देना है और 4 फोल्ड करने के बाद जो आर्म होल का साइज होता है ना, तो वो साइड से हम 2 इंच पे मार्क करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें इस तरफ से अटैच करना होगा। और इस तरह से हमें ये जो स्लीव्स का हम शेप ड्रॉ करते हैं सेम उसी तरह से हमें ये शेप ड्रॉ कर लेना है। और जो हमने मार्किंग की है उसी मार्किंग पे अब हम इसे कट भी कर लेंगे। तो इस तरह से आप जो फ्रील वाली स्लीव्स होती है ना, तो उसे आप रेडी कर सकते हो। अब हम सेंटर से कट लगा लेंगे और देख लीजिए इस तरह से ये जो, जो मतलब जो हम गैदर्स वाली स्लीव्स रेडी करते हैं वो यहाँ पे रेडी हो जाएंगी। तो इसका जो बॉटम है वो हमें फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर इस तरह से ये लेस को हम अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम ये स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो देख लीजिए ये हमने लेस को यहाँ पे अटैच कर लिया है और यहाँ पे हमने सुई धागे की हेल्प से छोटे-छोटे गैदर्स डाले हैं। अब सेंटर से सेंटर मिलाना है और इस तरह से इसे हम लगाएंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जितना हमारा मार्जिन में जाएगा, मतलब जो फिटिंग की मार्जिन होंगी हमारी, वो मार्जिन हमें यहाँ पे पहले निशान लगा लेना है। और इसके बाद में देख लीजिए ये मार्जिन है हमारी। अब ये मार्जिन के यहाँ से हमें इस तरह से इसे अटैच कर लेना है। तो दोनों सीधी साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह की जो फ्रील वाली स्लीव्स है ना, वो जो बेबी गर्ल होती है उनके ऊपर बहुत सूट करती है। आप भी आपके बेबी के लिए एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसे फैब्रिक भी कम लगता है लेकिन स्टाइलिश लगती है। तो इस तरह से हमें ये अटैच कर लेना है। और साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि जो पोर्शन हमने फिटिंग के लिए रखा है वो फिटिंग लगा लेंगे। तो देख लीजिए यहाँ पे हमने ये फिटिंग वाली सिलाई भी लगा ली है और यहाँ पे हमने बन भी रेडी किए हैं। अब इसके बाद जो हमारा बॉटम वाला पार्ट है उसे हम रेडी करेंगे। तो ये मैंने इस तरह से एक फैब्रिक लिया है thirty eight by thirty eight का और इसे 4 फोल्ड में बिछा लिया है। ये बंद वाली साइड इस तरफ है और ये दोनों साइड की ओपन वाली साइड है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि जितना हमारा वेस्ट होता है, तो देख लीजिए ये हमारा टॉप का पार्ट है, तो हम क्या करेंगे कि वेस्ट का मेजरमेंट के लिए इसे कुछ इस तरह से रखेंगे।
और जहाँ पर भी हमारा मेजरमेंट आता है वहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने ये निशान लगा लिया है। इसके बाद अब हम सेंटर से इसे मेजर करेंगे और ये जितना भी आता है उतना हमें गोलाई में ये निशान लगा लेना है। तो इस तरह से हम ये गोलाई में निशान लगा लेंगे। और ये जो होता है ना हमारा थोड़ा सा उरेब होता है, थोड़ा मतलब पूरा ही उरेब होता है, तो इसकी वजह से क्या है कि इसमें हमें मार्किंग छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गोल गोल होने की वजह से ये थोड़ा सा बढ़ ही जाता है फैब्रिक। और यहाँ पे जो बॉटम पार्ट है हमारा, उसकी जो लेंथ है वो 15.5 इंच है। तो यहाँ पर हम सेंटर से इस तरह से पूरी गोलाई में मार्क करेंगे 15.5 इंच पर। तो यहाँ पे आपको इस तरह से सेंटर से पकड़ते हुए थोड़ी थोड़ी इस पर निशान लगा लेना है। इसका जो फ्लेयर है वो फ्लेयर भी बहुत ज़्यादा आता है और जो बच्चों को ना एकदम पहनने में एकदम कंफर्ट होते हैं इस तरह के जो फ्रॉक होते हैं। तो अब इन सभी निशानों को हम मिला लेंगे। यहाँ पे मिलाने के बाद क्या करना है कि जो हमने मार्किंग की है सेम उसी मार्किंग पे अब हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने जो मार्किंग की है सेम उसी मार्किंग पे अब हम इसे कट भी कर ले रहे हैं। तो ये जो हमने फ्रॉक रेडी किया है वो हमने डेढ़ मीटर फैब्रिक में रेडी किया है। तो इस तरह से आप फुल घेर वाला अम्ब्रेला फ्रॉक आपके बेबी के लिए रेडी कर सकते हो, लेकिन आपको डेढ़ मीटर फैब्रिक लगेगा। इस तरह से आप एक बार चेक भी कर लें कहीं आपका ऊपर नीचे तो नहीं हुआ है, क्योंकि जो अम्ब्रेला होते हैं ना तो वो थोड़े से ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो आप इसी टाइम में यहाँ पे इसे चेक कर लें कि ये थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है कि नहीं, और लगे आपको कि थोड़ा सा ऊपर है या नीचे है तो आप उसे बराबर से लेवल कर लें। तो इस तरह से देख लीजिए, हमने ये जो अखंड अम्ब्रेला है उसे भी हमने यहाँ पे कट कर लिया है। अब इसे हम जॉइन करेंगे। तो देख लीजिए किस तरह से जॉइन करना है। दोनों सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और आप इसका कोई भी सेंटर ले सकते हो। और इस तरह से इस तरह से पूरी गोलाई में हमें सिलाई लगानी है। तो मैं इसका फाइनल लुक बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने इसके बॉटम में भी लेस अटैच कर ली है और ये जो फ्रॉक है ये बनने के बाद में कितना ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है। और आपने देखा ही है कि इसके बनाने का तरीका कितना सिंपल है। अगर आपको हमारी ये सिंपल सी मेथड पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम इसी तरह की सिंपल और स्टाइलिश वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते हैं जो आपको बनाने में एकदम आसान हो और पहनने के बाद एकदम स्टाइलिश लगे। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you.